नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों UPSSSC ANM 7189 नियुक्ति पत्र notice कब आएगी, यह बहुत बड़ा जो है प्रश्न अभ्यर्थियों के मन में है। विभाग में बैठक, नियुक्ति आदेश, जिला अलॉटमेंट, विभाग की तरफ से सारी तैयारियां पूर्ण, सभी जिले के सीएमओ सर को दिशा निर्देश दिए गए, नियुक्ति पत्र वितरण समारोह तिथि अब शासन स्तर से। दोस्तों कल जो है मैं आप लोग से बता रहा हूँ, काफ़ी देर तक अपडेट लेना चाहा, लेकिन दोस्तों अभी मैं बता रहा हूँ क्या वहाँ से जो है बातें हुई हैं। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों कल दिन भर हमने जो है अपडेट के चक्कर में कई बार जो है बात की, पूछा, जो वहाँ पर एक सर हैं उनसे हमारी बात हुई, तो बस कुछ देर बाद उन्होंने कहा कि जो है अभी हम कुछ देर में बात कर रहे हैं, अभी बैठक है, अभी बैठक चल रही है विभाग में। तो फिर कुछ देर बाद फिर संपर्क किया गया तो बैठक चल रही है, मतलब यह बात जो है बताई गई। फिर उसके बाद शाम को जब बात हुई है, देर शाम में बात हुई है दोस्तों, लगभग 9 बजे के बाद जो है बात हुई है, तो उन्होंने यही कहा कि बैठक जो हुई थी उसमें सब कुछ तैयारी जो है, जैसे नियुक्ति आदेश, जिला अलॉटमेंट और नियुक्ति पत्र, यह सब तैयारियां पूरी हो गई हैं। और नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की तैयारी जो तिथि भेजी गई थी 5 फरवरी और 6 फरवरी, ये दोनों सही थी, लेकिन ये दोस्तों संभावित तिथि रही। और जबकि 5 फरवरी का जो है ये शासनादेश notice भी बनकर तैयार हो गया है, बस शासन स्तर से आदेश मिलना है, शासन की तरफ से आदेश मिल जाए। 5 तारीख वाली जो notice है, बातचीत हुई वहाँ पर, वहाँ से यही बताया गया कि 5 फरवरी को कंफर्म है नियुक्ति पत्र मिलना, लेकिन अब शासन स्तर से क्या तैयारियां हैं उनकी, कहाँ से कैसे जो है अब मुख्यमंत्री जी के ऊपर है यह सब। तो दोस्तों अभी शासन स्तर से कोई जवाब नहीं आया है, जबकि 5 और 6 तारीख को अप्रूवल के लिए भेजा गया था। 5 तारीख जोरों में थी दोस्तों, और नियुक्ति पत्र जो है 5 तारीख को ही मिलना तय था। अभी तक आप लोग को बता रहा हूं दोस्तों, सभी जिले के सीएमओ सर को दिशा निर्देश भी दिया गया है, गाइडलाइन भी बताई गई है उनको, इस हिसाब से नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होगा और ऐसे आपको करना है। और सबसे पहले नियुक्ति पत्र लखनऊ में दिए जाएंगे, 9 जिले के अभ्यर्थी जो रहेंगे, 9 जिले के कुछ अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। सबसे पहले प्रोग्राम चलेगा और सभी जिले में मुख्यालय पर, जो मुख्यालय कॉन्फ्रेंस हॉल होता है दोस्तों, जिले के मुख्यालय के कॉन्फ्रेंस हॉल में प्रोग्राम जो चलेगा लखनऊ से वह सब दिखाया जाएगा, कैसे नियुक्ति पत्र वहाँ पर मुख्यमंत्री जी अपने कर कमलों से दे रहे हैं। उसके बाद फिर जो है हर ज़िले में नियुक्ति पत्र वितरण कर दिया जाएगा। एक से डेढ़ घंटे का कार्यक्रम है दोस्तों टोटल। और अभी शासन स्तर से कोई जवाब नहीं आया है, जबकि अप्रूवल के लिए भेजा गया था। तो पाँच तारीख को रविवार है दोस्तों और रविदास जयंती, इसी मौके पर जो है नियुक्ति पत्र निर्गत किए जाने थे, लेकिन अभी तक कोई जो है पता नहीं चल पा रहा है। कल हमने काफ़ी देर तक जो है अपडेट के चक्कर में जो है काफ़ी देर तक परेशान रहे दोस्तों, लेकिन अपडेट मिल नहीं पाई। सर से, सर के माध्यम से बस इतनी बात होती थी, बैठक चल रही है विभाग में, अपडेटिंग देखी जा रही है, क्या क्या काम पूरा हुआ क्या नहीं हुआ। फिर देर शाम में पता ये चला कि सभी काम पूर्ण हो गया है, सभी काम जो है पूर्ण हो गया है। अब जो है सभी तैयारियां विभाग की तरफ से पूरी हो गई हैं। आयोग और विभाग दोनों ने अपनी अपना काम पूरा कर लिया है। अब केवल शासन का काम है, शासन मतलब दोस्तों मुख्यमंत्री जी का काम रह गया है। और रही बात नोटिस की, हमने ये भी पूछा सर नोटिस कब तक आने की संभावना है, शासनादेश नोटिस। उन्होंने कहा जब शासन स्तर से आदेश आ जाएगा तुरंत जो है नोटिस पब्लिश कर दी जाएगी और तुरंत ही जिला अलॉटमेंट लिस्ट भी नोटिस जो है दोस्तों जिला अलॉटमेंट पीडीएफ लिस्ट वो भी पब्लिश कर दी जाएगी। उसके साथ शासनादेश नोटिस के साथ साथ तीन चीज़ें एक साथ आएंगी। सबसे पहला जो हो गया दोस्तों आप लोगों का शासनादेश नोटिस, नियुक्ति आदेश और जिला अलॉटमेंट पीडीएफ लिस्ट, यह सब साथ साथ आपको देखने को मिलेगा अगर पाँच फरवरी को नियुक्ति पत्र मिलता है। यह कल शाम बात हुई है, यानी यह कब होगा दोस्तों, यानी तीन फरवरी, यानी आज की डेट की बात कही जा रही है। अगर पाँच फरवरी को नियुक्ति पत्र मिलता है तो तीन तारीख को तीन चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी जो मैं अभी आपको बता दिया हूँ। तो दोस्तों वेट करते हैं और आप लोग भी कोशिश करिए, हम तो अपडेट के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, कोशिश भी कर रहे हैं। जो हमें वहाँ से मिलता है जवाब, जो भी अपडेट मिलता है वह मैं आप लोगों तक पहुँचा देता हूँ। थोड़ा धैर्य बना के रखिए, अब नियुक्ति पत्र मिलना तय है। अब भर्ती में कोई कहीं पर पेच नहीं फंसा हुआ है। बहुत से अभ्यर्थी करें सर फिर कहीं ना कोर्ट कचहरी हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। भर्ती अब आप लोगों की जो है अंतिम चरण पर है, बस शासन से आदेश की अनुमति मिल जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों, जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक ज़रूर बताऊंगा। आप लोग घबराइए मत, टेंशन तो होती है दोस्तों, लेकिन थोड़ा धैर्य बना के रखिए, सब कुछ अच्छा ही होगा। जो कुछ देर से होता है दुरुस्त होता है, सही होता है दोस्तों, यह मान के चलिए। वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।